Hi guys, welcome back to another video. वैसे तो ऐसी वीडियो हम बिजनेस स्टडीज में बनाते हैं जहां पर पांच मिनट में पूरा चैप्टर निपटा देते हैं, पर आज कुछ ऐसे ही चैप्टर के बारे में बात करना है, forms of market. एक जमाने में ये चैप्टर हीरो हुआ करता था, आज बिल्कुल जीरो पे आ गया है क्योंकि सीबीएसई ने इसमें से मेजरली पार्ट को डिलीट कर दिया। बहुत सारे forms of market में आपका एक छोटा सा पार्ट ही है जो कि कोर्स के अंदर है। तो चलिए अगले पांच मिनट के अंदर forms of market के उस पार्ट को पूरी तरीके से समाप्त करते हैं और बैठ के ही मैं समझा दूंगा क्योंकि समझाने वाला ही पार्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं forms of market in next five minutes. इस चैप्टर के नोट्स चाहिए मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक है, go and check out right away. ठीक है, अभी मत जाना, पहले वीडियो देखो उसके बाद जाना। चलिए शुरू करते हैं। Forms of market, सादा भाषा में बोला जाए तो मार्केट यानी बाजार कितने प्रकार का होता है। देखो आपको एक चीज समझनी, economics के अंदर बाजार का मतलब वो नहीं है जो आप सोच रहे हो कि एक दुकानदार बैठा है उसकी दुकान है, आप जा रहे हो बहुत बड़ा मार्केट है, ऐसा कुछ नहीं है। बाजार का मतलब सिर्फ वो नहीं होता, बाजार मतलब कोई भी एक ऐसी जगह जहां पर डिमांड और सप्लाई अफेक्ट हो रही है, जहां से परचेजिंग और सेलिंग हो सकती है, वो सब कुछ बाजार के अंदर आता है। जहां पर भी बायर और सेलर एक दूसरे से कनेक्शन में बिल्ट होते हैं वो सब बाजार है। यानी अमेजॉन भी एक बाजार है, फ्लिपकार्ट भी एक बाजार है, और सारी social media साइट्स जहां पर सेलिंग वगैरह हो रही है वो सब कुछ बाजार की कैटेगरी के अंदर ही आता है। अब बाजार कई प्रकार के होते हैं, जिसमें एक आता है परफेक्ट कंपटीशन, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक और ओलिगोपोली। आपको जो पढ़ना है वो है परफेक्ट कंपटीशन। अब परफेक्ट कंपटीशन को समझने के लिए मैं एक एग्जांपल देता हूं, आप एक सेकंड में क्लियर कर दोगे उसको, सब्जी मंडी। अब सब्जी मंडी का मतलब क्या है, ये एक ऐसा मार्केट कंडीशन है जहां पर लार्ज नंबर ऑफ बायर है, लार्ज नंबर ऑफ सेलर है, और जो बंदे हैं बेचने वाले वो सब एक ही प्रकार का होमोजीनियस प्रोडक्ट बेच रहे हैं, वो भी उस दाम पे जो कि उन्होंने डिसाइड नहीं किया है, पूरे मार्केट ने मिलकर डिसाइड किया है। जो प्रोडक्ट वो ऑफर कर रहे हैं वो बिल्कुल आइडेंटिकल है। जैसे सब्जी मंडी में होता है, बहुत सारे ठेले लगे हुए हैं, हर एक बंदा मान लो आपको लौकी दे रहा है, ओ तो चलो लौकी दे रहा है तो हर बंदा सेम ही लौकी दे रहा होगा, यानी कि सेम ही तरीके की लौकी दे रहा होगा, और तो क्या देगा। और प्राइस जो होगा वो भी अमूमन सेम होगा, क्योंकि प्राइस वो खुद डिसाइड नहीं करते, प्राइस आगे से डिसाइड होकर आ रहा होता है। अगर परफेक्ट कंपटीशन के बारे में बात करें तो इसके फीचर्स क्या होते हैं। सबसे पहला फीचर है कि सर होमोजीनियस प्रोडक्ट होता है। होमोजीनियस प्रोडक्ट मतलब बिल्कुल सेम प्रोडक्ट होता है, ऐसा नहीं है कि इसके प्रोडक्ट और इसके प्रोडक्ट में जमीन आसमान का फर्क है, बिल्कुल सेम ही प्रोडक्ट है, आप इससे खरीदो या उससे खरीदो आपको लौकी लौकी जैसी ही मिलेगी। दूसरा इसका फीचर है कि इसके अंदर free entry and free exit है। अब क्योंकि होमोजीनियस प्रोडक्ट है, सबके पास सेम ही तरीके का सामान है, तो आप भी उनमें एक बैठ जाओगे तो कोई दिक्कत की बात आएगी नहीं। तो यहां पर फ्री एंट्री है, फ्री एग्जिट है, आपकी इच्छा करे तो जाके कल सब्जी मंडी खोल लेना। अब क्योंकि free entry and free exit है, प्राइस आप क्या लोगे, बाजार खराब तो नहीं करोगे, इसलिए यहां पर प्राइस आइडेंटिकल होता है। अब आइडेंटिकल का मतलब सेम होता है।
सेम इसलिए होता है क्योंकि यहां पर जो फर्म है वो प्राइस टेकर फर्म है, प्राइस मेकर नहीं है। टेकर मतलब लेने वाला, मेकर मतलब बनाने वाला। यहां पर जितने भी ठेले खड़े होंगे सब्जी मंडी, वो सब प्राइस ले रहे हैं, वो बना नहीं रहे। प्राइस बनाता कौन है? प्राइस बनाता है इंडस्ट्री, यानी कि मार्केट, बाजार में कितने की आई है उसके हिसाब से ये लोग अपना प्राइस डिसाइड कर रहे होंगे। तो they are the price taker and the whole industry, industry मतलब group of firm are the price maker. अब जब क्योंकि सब कुछ सेम है तो यहां पर परफेक्ट नॉलेज का कॉन्सेप्ट आता है। परफेक्ट नॉलेज का मतलब क्या है? कस्टमर को पता होगा सब चीजों के बारे में क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्योंकि एक ही सामान है ना, एक जैसा ही सामान है, तो कस्टमर को पता होगा ये अच्छा है या बुरा है। इसका एक और एग्जांपल अगर आप समझना चाहें तो फोटो स्टेट में ले लो। आपने देखा होगा आपके एरिया के आसपास फोटो स्टेट की ऐसे लाइन से दुकानें होती है, चार पांच छह सात कॉलेजेस के आसपास होती हैं, तो वहां पर सारे फोटो स्टेट वाले सेम ही रेट ले रहे होते हैं, बट आपको अंदाजा होता है कि फोटो स्टेट दिखती कैसी है, तो आप बता रहे यार भैया आपकी तो क्वालिटी में अच्छा नहीं है, उसकी क्वालिटी अच्छी है, तो वो भी क्वालिटी सही कर देता है इनके इनके डाल डूल के। अब प्रोडक्ट लिमिटेड है, सब एक जैसा बेच रहे हैं, तो अगर एक भी बंदे ने प्राइस में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन किया तो बाजार पूरी तरीके से हिल जाएगा। खैर ये बात अलग है, फिर उसको जूते मार मार के इंडस्ट्री से बाहर निकाल देंगे, बट अगर करता है तो प्राइस मार्केट पूरी तरीके से फ्लक्चुएट होने के चांसेस हैं। इसलिए डिमांड कर्व जो बनता है वो परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कर्व बनता है, बिकॉज और स्मॉल, वेरी स्मॉल, सिर्फ हवा तक चेंज प्राइस के अंदर, अरे वहां सस्ते मिल सकते हैं, बस इतनी हवा ही काफी है डिमांड को फ्लक्चुएट करने के लिए। तो इसलिए इलास्टिसिटी इसकी बहुत ज्यादा होती है। इसका एक सबसे बड़ा फीचर है कि एडवर्टाइजमेंट की कोई कॉस्ट नहीं होती, क्योंकि आप सब चीजें सेम ही बेच रहे हो ना, मतलब वहां पर जो मिल रहा है दूसरी जगह भी वही मिल रहा है, तो आप एडवर्टाइज करो अपने प्रोडक्ट को, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट अप्रोक्सीमेटली जीरो होती है, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से आपके पूरे चैप्टर में बस यही था, हाँ हाँ यही था। बाकी मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक और ओलिगोपोली ये कक्षा ग्यारहवीं सीबीएसई से हट चुका है। आप एक बार अपना सिलेबस जान से जांच विचार करके देख लो, मैं पूरा देख के आया हूं इसलिए मैं बता रहा हूं, ठीक है जी। तो भैया ये चैप्टर आपका समाप्त हो गया है। इसी प्रकार से बिजनेस स्टडीज के सारे चैप्टर्स को हमने ऐसे ही एडिटिंग करा के बढ़िया तरीके से आपके लिए कवर कर रखा है, जिसका लिंक ऊपर आई बटन या नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। खैर economics के बाकी सभी चैप्टर्स, स्टैटिस्टिक्स के चैप्टर और अकाउंटेंसी के चैप्टर भी हमने इस तरीके से तो नहीं, मतलब ढंग से बोर्ड पे पढ़ा के खत्म करे हुए हैं, तो जाके उनको जरूर चेकआउट करें। अगर आपको Whatsapp पे कनेक्ट करना है तो ऊपर आई बटन में Whatsapp की भी डिटेल्स है, जाइए Whatsapp पे कनेक्ट कीजिए। मैं नंबर दे देता हूं seven six nine double zero four one two five six, ये नंबर मेरा ही है, किसी और से आप वार्तालाप नहीं कर रहे होंगे। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। Till then बालको keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।